M.B. News की खास पेशकश में आप सभी दर्शकों का स्वागत है सबसे पहले मैं अपने दर्शकों को गर्तन दिवस की हार्दिक शुपकामनाय देना चाहता हूँ इस शूब अवसर पर हमारे साथ महजूद है युवा कवी अमन व्याज जी बहुत-बहुत स्वागत है जिससे की देश भक्ती जन जन तक जागरत होगी सबसे पहले अमन व्याज जी में आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ कि इस गर्तन दिवस के अउसर पर देश भक्ती और कावी पाट का एक गहरा रिष्टा है कावी पाट के माध्यम से आप किस तरीके से देश भक्ती जन जन तक जागरत करते हैं इमपी न्यूज के सभी दर्सकों को गनतंतर दिवस की बहुत बहुत सुखकामना है पुना बहुत बहुत नमस्कार देश भक्ती और कावी या एक इस एक ही सिक्क्य के पहलू है कवीता से जन जागरन होता है अजादी के समय राम प्रसाद बिसमिल की दो पंक्तिया सर फरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है इन दो पंक्तियों को सुन कर ना जाने कितने ही युँः फासी पर लटकने को तैयार हो गए बंकिम चंद्र चटोबाद घ्याई की कवीता जो उन्होंने आनंद मठ में लिखी वंदे मात्रम जो हमारा राश्टरगी थे उस कवीता ने तो नीव ही हिला दी अंग्रेजों की जिसके कारण अंग्रेजों ने उस पर प्रतिबंधी भी लगा दिया और उसी तहीं आजादी के सिरफ अंदोलन ही नहीं आजादी के बाद भी जेपी अंदोलन हुआ जेप्रकास अंदोलन अन्ना अंदोलन या किसी अपने किसी छोटे से अधिकार के लिए अंदोलन करता हुआ कोई किसान किसी नदी को प्रदूसर्ण से बचाने वाला या वर्त थी लेकिन कि यह बुनियाद हिलनी चाहिए हमने देखा है कि बेनरों पर लिखा क्या रहता है दिनकर की पंक्तिया जो रस्मी रथी में उन्होंने क्रश्णी की चतावने के दोरान कहा याचना नहीं रन होगा जीवन या की मरन होगा ऐसी काव नहीं बुल और भादूर सा आप चपर को जब अंग्रेजों ने केत कर लिया तो अंग्रेजों ने उनसे कहा कि दम-दम में दम नहीं है खेर मांगो जानकि अप जफर जुकने लगी समसीर ह Satana की उनके सामने पहर ने खोला तो उनके बेटे का सव था और उनसे कहा कि जफर तुम्हारे लिए लिए कहता हूं कि दम दमे में दम नहीं है खेर मांगो जान की अब जफर जुकने लगी समसीर हिंदूस्तान की तो गुड़ा जफर जो जैल में वो क्या लिखता है अगली दो पंक्तिया और जोड़ता है अपनी कविता की कि दम दमे में दम नहीं है खेर मांगो जान की अब जफर जुकने लगी समसीर हिंदुस्तान की गाजियों में बू रहेगी जब तलक इमान की तक्ते लंदन तक चलेगी तेग हिंदुस्तान की एसे गुरू गोविन सिंग वगेरा वीर सावर कर कविता इसलिए कविता और राश्ट्र व्यक्ति इन दोनों का अपना आपसी संबंद बहुत है और इनी के कारण राश्ट्र की चेतना जागरत होती है युवा पीडी जागती जी आनिशित वर्वे व्याश्ट्र जी आजादी के समय में ऐसे कई क्रांतिकारी थे जिनों नी की अपनी आहूती दी है और तब जाकर ये देश आजाद हुआ है मेरा दूसरा प्रशना आपसे ये है कि आज का युवा डिफेंस सर्विसेस में जाने से कत्रा रहा है ना तो आज का युवा आर्मी जॉइन कर रहा है ना एर फोर्स ना नेवी आज का युवा वर्क कहीं न कहीं विदेशों में पढ़ाई करके नोकरी कर रहा है जब ब्रे सब्सक्राइब नहीं दे सकता है अभी हम देखते हैं कि दुनिया में रिसर्च यहां सब्द प्रयोग में लाया जाता मतलब कि भारत ने हर वस्तु की पहले सर्चिंग कर लेए पहले खोज कर ली अब उसकी पुनर खोज हो रही उसका अनुसंधान हो रहा है इसलिए भारत न आपको सुनाता हूं कि केसे भारत के बच्चे कहां कहां काम कर रहे और अभी से नहीं अब तो दुनिया आप सोच रही हमने तो त्रेतर दौपर से सब चीजों की खोज कर लिए मैं कहता हूं कि एपल के उस कटे भाग की सभी कहानी हमसे है एपल कमपनी का विसकार भी यह विमान और दूरदरशन, उस्पक विमान और संजे द्वारा, महाभारत का सीधा और तान्थ लायु टेलिकाश्ट एपल के उस कटे भाग की सभी कहानी हमसे है अब परमानु साध रहा हम पहले ही साध चुके आप सबको पता है कि कुरुक छेतर की भूमी अभी भी तो आप परमानु साध रहा, हम पेफले ही साध चुके, पूल साधते नदी ओपए हम सागर पर हैं, साध शुके, ये दुनिया के भले के हित, जो कुछ धर्ती पा धारन है, उन सब उपकरनों के पीछ昧 भारत ही इक intuition है, उन सब उपकरनों के पीछे भारत हीक आती है, इसलि दुनिया जितनी खोज हुई पुनरखोज बंद हो जाएगी तकनीकी के नाम पे करते मोज बंद हो जाएगी तकनीकी का अस्तित्व जगत में भारत ही के कारण है हम भड़क गए तो Facebook विंडोज बंद हो जाएगी हम भड़क गए तो फेसबूक विंडोज बंद हो जाएगी जी आनिशित तोरपे व्याज जी आपने कविता के मात्य हम से बहुत ही अच्छे से चित्रन किया है कि किस प्रकार से भारत देश का एक बड़ा योगदान है इस विश्व में वहीं एक तीसर प्रश्ण में आपसे पूछना चाहता हूँ कि भारत देश में आज भी ऐसी कई समस्या हैं जिससे की युवा वर्ग जूज रहा है सबसे पहले ब्रश्टाचारों वहीं एक अनेम्प्लॉइमेंट ये एक ऐसी परेशानिया है जिससे की हर युवा कहीं न कहीं पीडित है इसको लेकर किस प्रकार से भारत देश क्या इन सब समस्याओं से निराकरन कर पाएगा प्रिश्टोर्व भारत देश को निराकरन करना ही चाहिए और होगा भी क्योंकि हम से आयूरवेद आया है हम से अन्य चरक सुस्त्रूत यहाँ पर चिकित सा पद्देती जी से ओप्रेशन कहते हूं सब आया है तो भारत से यह सब चीज़ होनी चाहिए लेकिन यह सब चीज़ होगी केसे तो हमें हमारे जीवन को संगर से रूप में जलाना होगा हमारे जीवन की जोत जलाना होगे और जीवन की जोत केसे जलाना होगी जीवन जोत जले कुछ ऐसी जिससे जग ही जगमग हो जिसके उजियारे में सब कुछ दिखे न कोई डगमग हो जीवन जोट जले कुछ ऐसी सदाचार का भाव जगे अनाचार हो जाये पराजिस शिष्टा चार सोभाव लगे जीवन जोट जले कुछ ऐसी भारत माता हरसित हो जिससे अपने जंगन मन का भाग की विधाता चर्चितो अपने जीवन को एसे जोत जलाना ही होगा और हमें केसी राज अब इस धर्ती को जगती का सिर्मोर बनाना ही होगा भगस सिंग की देश बर्ति का पथा बनाना ही होगा तो हम यूआओ को भगत सिंग जैसा, मरत्यू का नहीं, लेकिन उनके जैसे जैसा उन्होंने देश की आजाधी के लिए संगर से किया, हमें आजाधी के बाद देश को उन्होंने जैसा सोच कर देश के लिए बलिदान किया होगा, वेसा देश को बनाने के प्रयास करना तो हमारे देश के बीर जवानों के लिए आप क्या संदेश देना चाहते हैं इस गरतन दिवस के शुबाउसर पर के सभी जवान को भी मेरी तरफ से गंता तर दिवस के सुख्कामनाय आप हैं इसके कारण हम यहां पर कह़ें को हैं हमारी वाणी बोल पा रहこちら है। और आप कारण हम सब हमारे घर में है शुरक्षु थे। लेकिन मैं दुनिया के जो हमारे अन्य पड़ोसी देश से उनसे कहना चाहता हूं यह आतंकवादी जो कहते हैं कि भारत पर आक्रमन करके या अन्य देशों को अपने जैसा बनाकर स्वर्ग में जाने पर जैसा आप जन्नत कहते हो वहाँ पर बहुत्तर हुरे मिलेंगी तो मैं कहता हूं कि सभी बहुत्तर हुरों की इच्छा के सारे संकी मारेंगे यह भारत की सेना की तरफ से कह रहा हूं सभी बहुत्तर हुरों की इच्छा के सारे संकी मारेंगे तुम कितने आतंकी भेजोगे हम सारे आतंकी मारेंगे इसलिए हमारा देश केसा रहा है तो राज गूरु सुखदेव सेखर भगत सिंग बाजा दी के बाके परवानों को प्रणाम है मैं इन सहीधों को रोज प्रणाम करता हूँ मैं हर बार आता हूँ तो एक बात कहता हूँ कि राज गुरु सुखदेव सेखर भगत सिंग आजादी के बाके पर वानों को प्रणाम है शुक्रिया भ्यायशी आप ने घर्टन दीवस के शुव रखर वीर जवानों के लिए एक भूत अच्छा संदेश दिया है कविता के मात्यम से आप हमारे शोLab में आए ने से था वजे बाताने करें संविधान के जिक क्या मेहरा चाहता हूँ कि संविधान में संसोधन आवस्यक है भारत के सम्विधान में संसोधन आवस्यक है वर्णा समुचे भारत भर के लिए ये पीड़े दायक है संसोधन ना हुए तो देश विरोधी नारे लगवाना ठीक नहीं अपनी कुछ मांगो के खातिर पिछले कुछ दिनों में जो अंदुलन हुए अपनी कुछ मांगो के खातिर देश जलाना ठीक नहीं देश जलाया यदी भूल से सब सपने जल जाएंगे हमें लडाने वाले वे सब पुना सफल हो जाएंगे पुना सफल वे हुए यदी तो 1947 य बंधू है यही निवेदन है राजा से जनता से आपसे यही निवेदन है राजा से जनता से दरबारों से सावधान रहना है हम को छुपे हुए गद्दारों से और ध्यान पुस्तक छोड़ो नहीं कहीं अध्याय प्राप्त हो सकता है समविधान की पुस्तक तो छोड़ो विश्व में इसके जैसा एक पाठ भी नहीं मिल सकता पुस्तक छोड़ो नहीं कहीं अध्याय प्राप्त हो सकता है कहां कोई इसके जैसा परियाय प्राप्त हो सकता है भारत सा समविधान विश्व के किसी देश के पास नहीं है जहां स्वान भी अन्यायो का न्याय प्राप्त कर सकता है जहां स्वान भी अन्यायो का न्याय प्राप्त कर सकता है बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को पुना गणतंतर दिवस की बहुत बहुत सुपकामनाई धन्यवाद जी आनिशेत तोर पे व्याजी आपने बहुत अच्छा संदेश दिया है हमारे भारत देश में एक एकता ही है जो कि हम सभी जाती धर्मों के लोगों को एक सूतर में बांदी हुई है पहराल जाते जाते एक बार फिर मैं पुना अपने दर्शकों को गरतन दिवस की हार्दिक शुपकामनाई देता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया